क्वेश्चन नंबर 17 हमें गिवन है कि x is equal to ये और y is equal to ये, और हमें फाइंड करना है डी स्क्वायर वाई ओवर में डी एक्स स्क्वायर। ठीक है, तो करते हैं। पहले तो d, यहाँ पे t वेरिएबल है, तो पहले तो d x by d t find कर लेते हैं। तो क्या वैल्यू आएगी हमारे पास, a का a रहने दो, कॉस टी को डिफ्रेंशिएट तो क्या वैल्यू मिलेगी, टी के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं हम, तो टी ही है यहाँ पे, तो कॉस टी का हमें मिलेगा माइनस का साइन टी, फिर टी को करो डिफ्रेंशिएट तो वन मिलेगा, तो इंटू में वन आएगा, प्लस तो प्लस टी इंटू में साइन टी, इसको you let कर लो, इसको वी लेट कर लो, फॉर्मूला ये रहा u dash v plus v dash u, तो टी का हमारा वन आएगा, तो वन इंटू में sine t, u dash v कर दिया हमने, plus v dash sine t को डिफ्रेंशिएट तो हमें मिलेगा कॉस टी इंटू में यू, यू हमारा टी है तो इंटू में टी, तो ये आ गया हमारे पास वैल्यू। थोड़ा सा इसको सिंप्लीफाई कर लो, तो क्या आ गया हमारे पास, ए इंटू में माइनस का साइन टी और यहाँ पे प्लस का साइन टी है, कैंसिल हो जाएगा, है ना, फिर प्लस तो प्लस क्या है हमारे पास, कॉस टी इंटू में टी, मतलब टी कॉस टी, ये वैल्यू आ गई हमारे पास d x by d t की। अब ऐसे ही आप d y over d t भी फाइंड कर लो, तो d y over d t क्या आएगा हमारे पास, वाई ये रहा, करो डिफ्रेंशिएट इसको टी के रिस्पेक्ट में, ए का ए रहने दो, कांस्टेंट है, साइन टी का क्या होगा हमारे पास, कॉस टी होगा, तो कॉस टी माइनस तो माइनस, करो इसको डिफ्रेंशिएट, इसको you let कर लो, इसको वी कर लो, तो u dash v minus plus v dash u, तो यू डैश टी का differentiation क्या होगा हमारे पास, वन होगा, तो वन इंटू में वी मतलब कॉस टी, और फिर प्लस तो plus v dash u cos का करो डिफ्रेंशिएट तो हमें मिलेगा, हमें मिलेगा माइनस का साइन टी, और फिर टी को करो तो वन मिलेगा, इंटू में वन और इंटू में यू, यू क्या हमारा, यू हमारा टी, तो इंटू में टी, सिंप्लीफाई कर लो इसको, तो ए का ए कॉस टी का कॉस टी माइनस का कॉस टी, तो माइनस का कॉस टी और माइनस, और यहाँ पे क्या है माइनस का साइन टी इंटू टी, मतलब प्लस का टी साइन टी, ये कैंसिल हो गया, तो क्या मिला हमें, ए इंटू में टी साइन टी, ये वैल्यू मिल गई हमें। हमें फाइंड करना है d y over d x पहले, तो डी वाई ओवर में डी एक्स हमारा क्या आएगा, ये हम कई बार कर चुके हैं। क्या करते हैं हम, डी वाई ओवर में डी टी को डिवाइड कर दो d x by d t से, डी टी से डी टी कैंसिल, हमें d y over d x मिल जाएगा। तो ये रहा हमारा d y over d t, क्या है हमारा ए टी साइन टी को डिवाइड कर दो किससे करना है हमें, D x by D T से, जो कि हमारा है ए टी कॉस टी। कुछ कैंसिल हो रहा है, ए से ए कैंसिल हो गया, टी से टी कैंसिल हो गया, तो बचा क्या हमारे पास, साइन ओवर में कॉस टी, मतलब साइन ओवर कॉस क्या होता है हमारा, टेन होता है, तो इज इक्वल टू में टेन टी। तो हमने d y over d x find कर ली। हमें फाइंड क्या करनी थी, हमें फाइंड करनी है डी स्क्वायर वाई ओवर में डी एक्स स्क्वायर। तो हम क्या करेंगे, डी एक्स है इसे एक्स के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट कर दो, बस इतना करना हमें। तो हमारा क्या आएगा, पहले टेन करो, टेन का आता है हमारे पास सेक, तो सेक स्क्वायर टी। फिर हम टी को करेंगे डिफ्रेंशिएट एक्स के रिस्पेक्ट में, तो हमें क्या मिलेगा, टी अलग है एक्स अलग है, तो हमें क्या मिलेगा, डी टी ओवर में डी एक्स, है ना। ये हमारा आंसर आ चुका है। बट हम इसमें अभी इसकी जगह पे कुछ पुट कर सकते हैं। क्या कर सकते हैं, इसको मैं लिख सकता हूँ ऐसे सेक स्क्वायर टी ये वाला इंटू में वन ओवर में डी एक्स ओवर में D T, D X over में डी टी एक ही बात है, है ना। अच्छा, ऐसे मैं क्यों कर रहा हूँ, पिछले क्वेश्चन में हमने ये फॉर्मूला देखा था, हमने d y over d x को वन ओवर में डी एक्स ओवर में डी वाई लिख सकते हैं, कहा था मैंने रेसिप्रोकल कर दो, रेसिप्रोकल कर दो, तो वही कर रहा हूँ मैं, ठीक है। तो इससे फ़ायदा क्या होगा, क्योंकि मेरे पास इसकी वैल्यू नहीं थी लेकिन इसकी वैल्यू है, है ना। इसकी वैल्यू क्या है मेरे पास, ये रहा, है कि नहीं। मैं चाहता तो डायरेक्ट ये लिख सकता था अपॉन में, लेकिन मैं समझाने के लिए ये स्टेप किया है आपको। तो इसको लिख दो सेक स्क्वायर टी इंटू में वन ओवर में ए इंटू में टी कॉस टी, ठीक है। तो ये हमारा आंसर आ चुका है, बट ये थोड़ा और सिंप्लीफाई हो जाएगा, इसको और थोड़ा सिंप्लीफाई कर लो। डी स्क्वायर वाई ओवर में d x square is equal to, ये देखो कॉस टी ऊपर जाएगा, कॉस टी ऊपर सेक हो जाएगा, तो सेक स्क्वायर ऊपर पहले से ही है, तो एक और सेक ऊपर हो जाएगा, तो क्या जाएगा हमारे पास, सेक की पावर थ्री टी, है ना। ये कॉस टी है, ऊपर जाके सेक टी हो जाएगा, क्योंकि वन बाय कॉस सेक होता है तो ऊपर जाके सेक हो जाएगा, तो वन बाय कॉस सेक होता है तो सेक स्क्वायर ऊपर है, एक और सेक आ जाएगा तो सेक क्यूब टी आ गया, और नीचे क्या बच गया हमारे पास, ए इंटू में टी ए टी, ये हमारा आंसर आ गया। ओके।